मेलो दोस्तों नमस्कार मेरा नाम हो विजय कुमार विजयरा चैनल में बहुत बहुत आप लोग का स्वागत हैं दोस्तों बहुत सारे ये वीडियो में कोमेंट आ रहा था कि आखिर में आप लोग जब NTPC के बारे में दिखाते हैं तो आप लोग पूरी तरह से नहीं बता प इसमें में होता है फार्ट होता है जो कि वाइलर आव वाइलरे से होता है जो कि विजली उत्पादन किया जाता है ऐसे मैं इस वीडियो में सुरू से लाज्ट तक जरूर बने वही रहीएगा ताकि पूरी तरह से आप लोग को जनकारी मिल सके आप लोग को जितने भी आदमी ए नजर आ रहे हैं यह सारा working करकर के बाहर निकल रहे हैं तो दोस्तो आप लोग को एस सारा मैं वाइलर दिखाने का कोशिस किया हूँ आगर आगे आप आते हैं तो इसके बाद आप दोस्तो बताने वाला हूँ ये यूनिट है पाच यूनिट का वाइलर NTPC है और अगर आगे आप आते हैं तो इसमें आपको मैं दिखाना चाहता हूं दोस्तों यह service building है मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इसको लाइक कर दिजिएगा और इस subscribe चैनल लाइक दिखाई देगा है तो प्लीज इसको दवा कर काला कर दिजिएगा और यहां ते इस घंटी पर click करके आप प्लीज इस जगह जो अगर बात किया जाए दोस्तों तो आप लोग देख सकते हैं गारी का parking किया जाता है और आगे मैं इस वीडियो में आप लोग को और बताने वाला दिखाने वाला हूँ यह दोस्तों आप लोग देख रहे हैं वाइलर का में पार्ट्स जो कि कंट्रोल रूम का ठी होता है और इसी में है में टर्वाइन और सारा पार्ट्स इसी जगह लगा हुआ रहता है जो की आपको 20 φीट उचाई पे बना हुआ है और आप लोग देख सकते हैं जिस तरह है कि आपको पूरे रास्ता में मैं दिखाने का परियास करता हूँ उसके बाद आप लोग देख सकते हैं दोस्तों ए जो है की इंडिकेटर है जो की हर चीज का इंडिकेट करता है आगे मैं आप लोग को दिखाने का पुरा प्रियास करता हूँ यह जो आप लोग देख रहें दोस्तों यह टाइल्स वगेरा जो लगा हुआ है यह जेस्ट ग्राउंड फ्लोर पे नहीं है सर दोस्तों यह 220 फिट उचाई पे हाइट पे है और अगे की बात किया जाए तो दोस्तों आपको और मैं एस्टेप बाई एस्टेप दिखाने का प्रियास करता हूँ यह रास्ते से आप दोस्तों वर्किंग के लिए रास्ता रहता है जो की हर काम के लिए वर्किंग के लिए वाइलर में जाने का रास्ता बना हुआ रहता है जिसमें के हम लोग जाते हैं काम करते हैं यह दोस्तों आप लोग को लग रहा हुआ कि अंदर ग्राउंड है लेकिन अंदर ग्राउंड ही विल्कुल नहीं है यह रास्ता है जो की अगर आगे की बात किया जाए दोस्तो, तो आप लोग को मैं और stay by stay दिखाने और बताने का पुरी तरह से परयास करता हूँ, यह जो कि देखने में इतना सुंदर लगता है कि आप लोग देख सकते हैं, कि देख्ते ही लगता है कि श्वर्ग है, आप आगे दिखाने का परियास करता हूँ दोस्तों यह है जो कि control room है इसी में जो कि सारा control unit का होता है सभी wailer का होता है तो यह है जो control room है NTPC का आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे सारा display लगा हुआ है इसी जगह से है जो कि पूरा wailer का unit का control किया जाता है ज्यादा करके यह तो 4-5 unit का होता है इस जगह बाकिर इसके बाद आपको दोस्तों दिखाने का परियास करता हूँ यह cooling tower है जो कि पानी water जो होता है उसको filter करके wailer में भेजा जाता है इसी जगह जहरने द्वारा आप लोग देख सकते हैं रिमजीम रिमजी इसी बारिस होती है उस तरीक दोस्तों कि आखरी में यह water है जो कि पानी कैसे जाता है तो आप लोग को बताना चाहता हूँ दोस्तों कि इसका है जो पाइप द्वारा अंदर ग्राउंड द्वारा जाता हूं इसके बाद आपको देख सकते हैं दोस्तों जो पीने वाला पानी रहता या चाहा है chemistry में जो वाटर या दोस्तों एह है जो कि कमेट्रे लाइवेरी इसी जगर रहता है दोस्तों जो कि हर पानी को फिल्टर करके टेस्ट किया जाता है और हर चीज़ होता वाइल तक्वे होता है आगे आपको दिखाने का पर्यास करता हूं दोस्तों यह railway पर लाइन है यहां पर जो की जितने भी कोईला एंटीपीसी का आता है इसी रूट से आता है और यहां पर है जो की लोड अनलोडिंग का काम किया जाता है आप लोग का आगे मैं दिखाने का परियास करता हूं कि यहां पर कोईला कैसे अनलोडिंग किया जाता है तो आप त्रेण और एक मसीन के सहारे द्वारा इसको उठा के हैं कल ती कर दिया जाता है और सारा कोईला जो की हुआ नीचे की यूर गिर जाता है वह इसके अंदर में दोस्तो है इसके अंदर में दोस्तों बहुत सब्पस्टा सा हुआ ख़दान बना हुआ है जिसमें किया जाता है। और ये अंदर ये अंदर बेल्ट दोवारा टी जी में चला जाता हुश के वाद होता है कि 12-30 प्रोसे से वाइलर में जाता है। वहाँ पे जाके क्या होता है कि कोईला का पिसाई किया जाता है और उसी जगह से कोईला पिसाई करके है जो की फाइन में जाता है और फाइन में जाने का बाद है जो की इसका है जो की लास्ट प्रोसेस होता है और इसी तरह है जो की NTPC में विजली उत्पन किया जाता है अग लोग बोल सकते होंगे या कोशन माइंड में होगा तो आप लोग को मैं इस बारे में बताना चाहता हूं कि NTPC में में रूप से विजली उत्पादन किया जाता है और जो भी उत्पादन किया जाता है उसको मैं step by step दिखाने और बताने का परियास किया हूं कि किस तरह के से प्रोसेस से है जो कि विजली उत्पादन किया जाता है और कैसे मसीन होता है और किस तरीके से उत्पादन किया जाता है तो आप लोग को मैं आसा करता हूं कि वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आय लाइगा तो सस्क्राइब लाइक एक जरूर कीजिएगा दोस्तों उसके बाद आपको लास्ट में मैं दिखाने का परियास करता हूँ यह 500 मेटर उपर से आप लोका है जो कि हर तरीके से एंटी पीसी का जो पुरा नक्सा होता किस टाइप से देखने में लगता है आपको बह 500 मीटर हैट से यह जो की वीडियो शुटिंग किया गया है आप लोग देख सकते हैं दोस्तों की तरीके से उपर से देखने में कैसा लगता है तो आपको मैं ग्राउंड से लेके 500 मीटर हैट तक का दिखाने का पुरा परियास किया हूँ दोस्तों मैं मैं दोस्तों इस वीडियो को बनाने के लिए आप लोग का बहुत सारा कॉमेंट आ रहा था इसलिए मैं इसको पुरी तरह से समझाने और बताने का प्रियास किया हूँ जिसमें की काफी मुझे बक्त लग गया आप लोग को कॉमेंट का जबाब देने में इसलिए आप आप लोग के साथ वीडियो लाने का पूरी तरह से अगर दोस्तों मन में कोई और कोशन है जरूर करें इसका जरूर रिप्लाय मैं दूँगा और दोस्तों अबना बर पूरी प॰ियास से आप लोग को बताने का समझाने का दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया होगा तो Subscribe जरूर करें और अगर माइंड में कोई कोशन है तो कोमेंट जरूर करें आगे मैं कुछ बोलने में या समझाने में तो जरूर कोमेंट करें दोस्तों ताकि आप लोगों को आगे वीडियो लाने में पूरी तरह से कोशिस परियास रहेगा कि कोई गलती ना करें आप लोगों क तरह से समझाने और बताने का परियास करूं जिसे की कोई आप लोग को देखने और समझने में काफी असान होगा और आप पूरी तरह से NTPC के बारे में जान सकते हैं